गुड बॉर्डिंग मेरे चैनल में आप सब कफिर से सौगत है आज मैं एक नए प्रोड़क्ट को लेकर आई हूँ जो आपने पहले कभी नहीं देखा होगा तो मैं बात कर रही हूँ सेंट पेंटिंग की इसका पहले इंबॉक्सिंग देख लेते हैं जिससे आपको पता तो चले कि यह कितने सीफ तरीके से पैक होके आया उसके बाद इस प्रोड़क्ट के हम बात करते हैं तो चलिए इसकी इंबॉक्सिंग देखते हैं आज यह मेरा प्रोड़क्ट डिलीवर हो गया है आमेजॉन से इस तरीके से पैक होके आया है आप देख सकते हैं अब मैं इसको ओपन करती हूँ फिर आपको दिखाते हूँ पैक पूरा निकला है इस तरह का प्रोड़क्ट है और इसके साथ यह सरीन जाया तो देखा आपने कितने अच्छे से पैक होके आया है यानि सेफटी का पुरा ख्याल रख़ा रहा है कि अगर आप पैसे लगा कर कोई चीज मंगा रहे हैं तो सेफली वह आप तक डिलीवर हो जाए तो पैकिंग अब अच्छी ती सेफली मेरे पास भी प्रोड़क्त आगया और आपके पास भी ऐसे ही पहुचेगा अब बात करते आपको याद होगा बहुत पहले ती वह चाती थी अभी भी आती है बहुत आटिस्टिक तरीके की होती है जिसमें रेद बर होती है उसके गुमा देते है और एक मिनिट का समय पूरा होने तक पूरी रेद नी चायती है फिर हम उसको उपर कर देते है और फिर रेद नी चायती है यह एक एक मिनिट का हिसाव उसमें होता है इसी तरीके से अब यह पेंटिंग आई है जो सी पैंसिस कंपनी की तरफ से है और नई तरीके की पेंटि एक तरह से इसको हम meditation के लिए भी use कर सकते और अब आपको दिख रही होगी इसमें से बिल्कुल मही महीं लाइन की रेद थिए तो अलग-अलग इसके अपर बन रहे होते हैं आप र इससे बहतर साथ ही आपके लिए कोई नहीं जवरता है। इसको सामने रख दीचИ sneaking और शांत होके इसको देखते रहिए। तो आपका समेह तरह में निकल जायेगा, अलगी आपको आपको फील होगा, आप पुरी तरह से शांत हो गए। आपका मन शान्त हो गया है और आप अच्छे तरीकी से सोच समझ सकते हैं अब बात करते हैं इस सी पैंसेंस ब्रैंड की पेंटिंग की तो इसमें सैंड भरी हुई है और उसके साथ पानी है जिसकी वज़े से ये स्लो स्लो गिरता है अब जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें सैंड अभी गिर रहा है और इस पैंटिंग के साथ जो पैक हो की आई है उसके साथ ये इंजेक्शन आया जैसे कि मैंने अनबोक्सिंग में आपको बताया अब आप सोचेंगे इस इंजेक्शन का इसमें क्या यूज है हम कोई डॉक्टर थोड़ना है लेक नहीं इसके लिए दी गई कि जब आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें एक तरफ है ना उपर छोटा सा होल बनाओ है जिसमें से यह सिरींज अंदर जा सकती है तो यहां पर ह इसमें इसको डालेंगे और यह इसलिए गया है कि इसमें जो बबल्स बन जाते हैं बहुत ज़्यादा बबल्स बन जाएंगे तो रेत नीचे नहीं आएगी और वो लुक नहीं आपाएगा तो बीच बीच में बबल्स को थोड़ा सा निकालना पड़ता है यानि एर जालेंगे और हल्की सी एर को खीच लेंगे बस थोड़ी सी जादा नहीं और उसके अबाद उस एर को बाहर छोड़ देंगे तो यह पेंटिंग कुछ ऐसा ही काम करती है बबल बीच बीच में निकालिए इसके लिए आपको सिरिंज दी गईए अब इसको में चलाने का तरी अब देखेंगे ऐसा करने पर हलका सा रेत इधर से उधर हो रही है इसको बिल्कुल सीधा छोड़ देंगे बिल्कुल हिलाएंगे नहीं हम इसको पढ़टेंगे अब जैसे कि पास सेट हो चुके है उसके वाद सीधे इसको ऐसे हम पलड़ती जो बबल्स होते हैं वो सारे जाते हैं और उनके बीच में जो गैप होता है उससे फिर सैंड दीरे दीरे नीचे आती है और यही तो देखने वाली बात होती है जहां भी थोड़ा सा गैप है बबल्स के बीच में वहां से रेत नीचे आ रही है आपको मैं पास से लिखाती है कितना अच्छा लगए और म सैंड नीचे गिर रही है और इतना सुंदर लग रहा है जब आप शांथ होके इसको देखते हैं तो आपका समय यह चुट्कियों में निकल जाता है और मज़ा आता है देखने में कि अरे वहां कितने अच्छे तरिकी से सैंड नीचे आ रही है देखे मुझे तो आपको भी बहुत मज़ा रहा है आपको भी बहुत अच्छा लगेगा और इस प्रोडेक्ट की बात करूई यानि सी पैंस ब्रैंड का जो यह प्रोड़क्ट है यह आप अपने घर में रखें आपको तो सुकून मिलेगा यह मज़े की बात यह कि गिफ्ट के परपस से भी बहुत अच अच्छी चीज थोड़ी सी कीमत तो मांगती है लेकिन उसके साथ ही आपको क्वालिटी मिलेगी जो आप इस रेट के अंदर चाहते हैं और एक नई चीज जब आप घर लाते हैं तो आपको खुद बहुत अच्छा एसास होता है और गिफ्ट के परपस से अगर आप खरीते अगर उन्हें लगता है कि उनके लिए भी बहुत अच्छी है तो उन्हें गिफ्ट कीजिए नई चीज जितनी ज्यादा लोगों तक पहुचाई जाए जाए उतना अच्छा लगता है क्योंकि आप उसका जरीया बनते हैं तो इस नए प्रोड़क्ट को आप अपने गहर मे जैसे में ले आई मुझे बहुत अच्छा लगता है जब भी मैं खाली बैठती हूं या मुझे लगता है कि मुझे थोड़ा सा मेडिटेशन की जरूरत है थोड़ा शांत होने की जरूरत है मिल पस खाली समय तो इससे बहतर साथी और कोई हो नहीं सकता बस इसको सामने रख को कैसा लगा और इस प्रोड़क्त के बारे में भी अपनी राय ज़रूर बताएगा आप चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी बीम कर सकते हैं वहां पर जाकर बता सकते हैं कि आपको ये प्रोड़क्त कैसा लगा है और लोगों से जरूर कीजे ताती जो लोग भी इस कर दूर लाएं और मुझे पताएं कि आपको कैसा लग रहा है थेंक्यू सो मच्छ